मैं हमेशा ये सोच के रोता रहा कि छोरा होता तो देश के लिए गोल्ड लाता। ये बात मेरे समझ में न आई कि गोल्ड तो गोल्ड होता है, छोरा लावे या छोरी। साल 2016 में आई आमिर खान की फ़िल्म दंगल का ये डायलॉग तो हम सभी ने सुना ही होगा। ये महज एक फ़िल्म का डायलॉग भर नहीं है, जिसका आनंद लिया और छोड़कर आगे बढ़ गए, बल्कि बहुत गहरी बात है, जिसे आज तक हमारा भारतीय समाज पूरी तरह से आत्मसात नहीं कर पाया है। जी हाँ, लिंग समानता को लेकर हम कितनी भी बड़ी बड़ी बातें क्यों नहीं कर ले, लेकिन वास्तविकता यह है कि आज भी भारत में लिंग असमानता बड़े पैमाने पर है, जिसका एक जीता जागता उदाहरण खेल की दुनिया है। वैसे भी खेलों को लेकर भारत का रवैया हमेशा से सुस्ती भरा रहा है, उसमें भी महिलाओं को प्रोत्साहन मिलना तो बहुत दूर की बात है। ऐसे में पर्याप्त समर्थन के अभाव व सामाजिक वर्जनाओं को तोड़कर अपना परचम लहराने वाली मैरी कॉम, विनेश फोगाट, बबीता फोगाट, मानसी जोशी, दूती चंद, पीवी सिंधु, हिमा दास जैसी महिला खिलाड़ियों को भूला नहीं जा सकता। आज हम इस वीडियो में अपनी प्रतिभा से खेल दुनिया और समाज में मिसाल बनी इन महिला खिलाड़ियों के बारे में तो जानेंगे ही, साथ यह भी जानेंगे कि आखिर इस क्षेत्र में महिलाओं की भागीदारी तुलना साथ ही यह भी जानेंगे कि आखिर इस क्षेत्र में महिलाओं की भागीदारी तुलनात्मक रूप से कम होने की क्या वजह है, क्यों आज भी अधिकांश घरों के लोग अपनी बेटियों को खेल के क्षेत्र में करियर बनाने का समर्थन नहीं करते। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेलों में पुरुषों के वर्चस्व को चुनौती दे रही इन महिला खिलाड़ियों के संघर्ष की दास्तान सुनकर आप भी यह कहने को मजबूर हो जाएँगे कि हमारी छोरियाँ छोरों से कम है के। हिमा दास, डिंग एक्सप्रेस के नाम से मशहूर हिमा दास का जन्म 9 जनवरी 2000 को असम के नगांव ज़िले के डिंग गाँव में हुआ था। उनके परिवार की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी। उनके पिता के पास मात्र दो बीघा ज़मीन थी, जिस पर खेती करके वे आजीविका चलाते थे। शुरू में हिमा अपने धान के खेतों में ही अभ्यास करती थी। पैसों की कमी की वजह से उनके पास अच्छे जूते भी नहीं थे। हिमा फुटबॉल में स्ट्राइकर बनना चाहती थी। एक दिन उनके दौड़ने की क्षमता देखकर किसी ने उन्हें एथलीट बनने की सलाह दी और यहीं से शुरू हुआ उनके एथलीट बनने का सफ़र। बता दें कि हिमा ट्रैक्स पर विश्व स्तर पर गोल्ड जीतने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी है। हिमा के जज्बे और प्रदर्शन को देखते हुए असम पुलिस में उन्हें उप अधीक्षक डीएसपी बनाया गया है। हिमा दास ने कई प्रतियोगिताओं में स्वर्ण पदक जीता है। मैरी कॉम, बॉक्सर मैरी कॉम का जन्म 1 मार्च उन्नीस सौ तिरासी को भारत के पूर्वोत्तर राज्य मणिपुर के एक छोटे से गाँव में हुआ था। उनका बचपन भी बहुत गरीबी में गुजरा। बॉक्सिंग शुरू करने के बाद मैरी को पता कि उनका परिवार उनके बॉक्सिंग के करियर बनाने के विचार को कभी नहीं मानेगा, जिस वजह से उन्होंने इस बात को अपने परिवार से छिपा कर रखा था। साल उन्नीस सौ से 2000 तक वे अपने घर में बिना बताए इसकी ट्रेनिंग लेती रही। सन 2000 में जब मैरी ने मणिपुर में वीमेन बॉक्सिंग चैंपियनशिप में जीत हासिल की तो उन्हें बॉक्सर का अवार्ड मिला। तब परिवार को उनके बॉक्सर होने का पता चला। बड़ी बात यह है कि भारत में जहाँ शादी और बच्चों के बाद महिला खिलाड़ी का करियर खत्म माना जाता है, ऐसे में मैरी कॉम ने मां बनने के बाद भी खेलना नहीं छोड़ा। तीन बच्चों की मां बनने के बाद भी मैरी कॉम ने वर्ल्ड चैंपियनशिप जीती। वह दुनिया की एकमात्र बॉक्सर है जिन्होंने कुल आठ वर्ल्ड चैंपियनशिप मेडल जीते हैं। विनेश फोगाट, पहलवान विनेश फोगाट का जन्म 25 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को भारत के हरियाणा राज्य में हुआ था, जो कि भारत के सबसे कम लिंगानुपात वाले राज्यों में से एक है। जब विनेश ने अपने गाँव में कुश्ती का अभ्यास शुरू किया तो लड़कों का खेल समझे जाने वाले खेल पहलवानी चुनने और कपड़ों की चॉइस के लिए विनेश को बहुत कुछ झेलना पड़ा, लेकिन विनेश ने हार नहीं मानी और इस यात्रा में पिता के बाद उनका साथ उनके ताऊ ने दिया। खेल की इस दुनिया में विनेश ने वर्ल्ड चैंपियनशिप में कांस्य पदक और कॉमनवेल्थ गेम्स में स्वर्ण पदक जीतकर तिरंगे की शान बढ़ाई है। यह भी जानना जरूरी है कि विनेश वर्ल्ड चैंपियनशिप में दो पदक जीतने वाली देश की पहली महिला पहलवान है। दूती चंद, विनेश फोगाट जैसी खिलाड़ियों ने जहाँ पुरुष प्रधान मानसिकता को चुनौती दी, वहीं दूती चंद ने गरीबी और जेंडर के इर्द गिर्द बनी रूढ़ियों को तोड़ा। दूती का जन्म तीन फरवरी उन्नीस सौ छियानवे को उड़ीसा राज्य के जाजपुर जिले में हुआ था। इनके पिता एक बुनकर थे, इनकी माँ भी बुनकर का काम करती थी। घर की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, लेकिन दूती की मेहनत को देखते हुए उनके घर और गाँव वाले सभी को यकीन था कि एक दिन में बहुत आगे तक जाएगी। एक कहावत होनार बिरवान के चिकने पात दूती पर भी तरह से लागू होती है। इतना ही नहीं, दूती को खेल में भाग लेने के लिए भी कानूनी लड़ाई लड़नी पड़ी थी, लेकिन दूती ने यह लड़ाई भी जीती। आज दूती भारत की सबसे तेज भागने वाली एथलीट में से एक है। पीवी सिंधु, तेलंगाना में रहने वाली पीवी सिंधु भारत की पहली बैडमिंटन खिलाड़ी है, जिन्होंने सिर्फ 21 साल की उम्र में रियो ओलंपिक में रजत पदक जीता है। वह दुनिया के टॉप टेन खिलाड़ियों में से है। महिला हो या पुरुष, सिंधु से पहले किसी भी भारतीय खिलाड़ी ने वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप नहीं जीती है। आखिर खेल में क्यों कम है महिलाओं की भागीदारी? खेल में महिलाओं की पर्याप्त संख्या में भागीदारी न होने के कुछ कारण ये हैं। एक रिसर्च के दौरान लोगों ने बताया कि स्कूलों द्वारा खेल पर जोर न दिया जाना व सुविधाओं का अभाव इसकी बड़ी वजह है। महिलाओं को रोजमर्रा के आधार पर लिंगवाद के कई मुद्दों का सामना करना पड़ता है, चाहे वह कार्यस्थल हो या घर। उनके पहनावे, उनकी बातचीत व व्यवहार की निगरानी की जाती है और उसी आधार पर उनको आकलन किया जाता है। अधिकतर लोगों का मानना है कि महिला एथलीटों को मातृत्व और खेल करियर के बीच संतुलन स्थापित करने में चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। इसके अलावा पुरुष खिलाड़ियों की तुलना में महिला खिलाड़ियों को कम धन मिलता है, जिससे उनके लिए प्रतिस्पर्धा करने में लंबे समय तक खेल में लिप्त रहना मुश्किल हो जाता है। खेल जगत में महिलाओं के अथक प्रयासों के बावजूद उन्हें अपने पुरुष समकक्षों की तुलना में बराबर सम्मान या मान्यता प्राप्त नहीं होती है। कई बार कोई सुरक्षित विकल्प न होने का अन्य परिवारों के साथ कारपूलिंग जैसी परिस्थिति या लड़की के पास परिवार के साथ घर पर रहने के अलावा अन्य कोई विकल्प नहीं होता है। हाल ही की प्रगति के बावजूद महिला एथलीटों के साथ वास्तविक या कथित यौन अभिविन्यास और लिंग पहचान के आधार पर भेदभाव बना हुआ है। प्रशिक्षित एवं गुणवत्तायुक्त कोच की अनुपस्थिति भी एक बड़ा कारण है। कई बार कोच उन लड़कों के प्रशिक्षण पर अधिक ध्यान केंद्रित करते हैं जिनके पास प्रशिक्षण हेतु धन अधिक होता है। महिला खेलों को अक्सर मीडिया में कम दिखाया जाता है, जिससे महिला एथलीटों के लिए पहचान और प्रायोजन के अवसर प्राप्त करना कठिन हो जाता है। सुझाव, खेलों में महिलाओं की भागीदारी को बढ़ावा देने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि उन्हें उनके परिवार का साथ मिले। इसके अलावा राज्य सरकारों को खेलों में भाग लेने से संबंधित सेमिनार और शिविरों का आयोजन करवाना चाहिए ताकि महिलाओं के साथ साथ उनके परिवार भी खेलों के प्रति जागरूक हो। योजनाओं को थोड़ा और बेहतर तरीके से लागू किया जाए ताकि सभी ज़रूरतमंदों को उनका लाभ मिल सके। खिलाड़ी महिलाओं को वित्तीय सहायता प्रदान करने के साथ साथ खेल से जुड़ी सुविधाएँ उपलब्ध करवाए जाने की आवश्यकता है। स्थानीय स्तर पर महिलाओं के लिए विभिन्न खेल प्रतियोगिताएँ आयोजित करवाई जानी चाहिए ताकि अच्छे खिलाड़ियों की पहचान हो सके और उनकी प्रतिभा को निखारा जा सके। अंत में हम कह सकते हैं कि ओलंपिक और पैरा ओलंपिक में भारतीय महिलाओं का शानदार प्रदर्शन इस बात की ओर संकेत दे रहा है कि बदलाव की लहर चल पड़ी है, जो दूर तक जाएगी। व्यवहारिक और सामाजिक बदलाव की महिलाओं को आगे आने के द्वार खोलेगा। जैसे जैसे महिलाएँ शिक्षा, करियर और अपनी ज़िंदगी के फैसले स्वयं लेने में सक्षम होती जाएँगी, वैसे वैसे लोग भी इसे स्वीकार करने लगेंगे और खेल जैसे क्षेत्रों में भी उनकी भागीदारी बढ़ती जाएगी। संक्षेप में कहें तो हम सभी को अपनी परंपरागत सोच से बाहर निकलना होगा और यह स्वीकार करना होगा कि मेडलिस्ट पेड़ पर नहीं उगते हैं, उन्हें बनाना पड़ता है, प्यार से, मेहनत से और लगन।